Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, UPSSSC PET का 15 अक्टूबर 2022 का फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है। एग्ज़ाम होने के बाद जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, पीएच की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, कैटेगरी वाइज सेफ स्कोर क्या रहेगा, 2021 में क्या कट ऑफ थी और 2022 में इस बार क्या कट ऑफ रहेगी, टोटल फॉर्म कितने फिल किए गए हैं 2021 में और 2022 में टोटल फॉर्म कितने फिल किए गए हैं, इसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि 2022 में कितने आवेदन हुए थे और 2021 में कितने आवेदन हुए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2022 की। तो देखिए 2022 में उनतालीस लाख लोगों ने आवेदन किए हैं और एग्ज़ाम जो है आपके चार शिफ्ट में इस बार कराए जा रहे हैं। पिछले साल के मुकाबले इस बार जो आपके जो फॉर्म है इस बार ज़्यादा भरे गए हैं। 2021 की अगर हम बात करें तो 2021 में लगभग 20 लाख फॉर्म फिल किए गए थे और दो शिफ्ट में एग्ज़ाम जो है आपके ये आयोजित किए गए थे। तो आप लोग पिछले साल की इस बार की तुलना करें तो पिछले साल की तुलना में इस बार जो है आपका कट ऑफ कितना देखने को मिल सकता है, इसके बारे में मैं आपको बाद में खैर बताऊंगा। तो कंपटीशन ज़्यादा है इस बार क्योंकि उनतालीस लाख फॉर्म फिल किया गया है और बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जो एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, काफ़ी बच्चे ऐसे भी होंगे जो एग्ज़ाम इस बार छोड़ भी देंगे, ये भी है। तो अभी तो फिलहाल कंफर्म नहीं है कि अभी तक कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है। आज आज जो आपका एग्ज़ाम हुआ है फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में, उसमें कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया और कितने बच्चों ने एग्ज़ाम छोड़ दिया है। कंपटीशन आपको वैसे भी देखने को मिलेगा। तो कट ऑफ देख लेते हैं क्या कट ऑफ रह सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2021 के कट ऑफ की। 2021 में क्या कट ऑफ रह सकता है और 2022 में क्या कट ऑफ रह सकता है। तो सबसे पहले हम जनरल की बात कर लेते हैं। तो देखिए जनरल की 2021 में बासठ दशमलव छियानवे कट ऑफ थी और ओबीसी की जो कट ऑफ है बासठ दशमलव छियानवे, यानी कि जनरल और ओबीसी की जो कट ऑफ गई थी 2021 में बिल्कुल सेम रही थी। वहीं अगर हम एससी की बात करें तो एससी की जो कट ऑफ है इकसठ दशमलव अस्सी कट ऑफ रही थी और एसटी की चौवालीस दशमलव इकहत्तर कट ऑफ रही थी। तो आप लोग खुद देख सकते हैं कि 2021 में क्या कट ऑफ थी और 2022 में क्या कट ऑफ रहेगी। तो 2022 में आपको कुछ ज़्यादा कट ऑफ देखने को मिल सकती है।
एससी की इकसठ पॉइंट अस्सी और एसटी की चौवालीस दशमलव इकहत्तर कट ऑफ थी। अगर हम महिलाओं की बात करें तो महिलाओं की जो कट ऑफ थी 2021 में चौंसठ दशमलव चौहत्तर कट ऑफ थी। हैंडीकैप जो बच्चे थे, हैंडीकैप वाले बच्चे, उनकी जो कट ऑफ थी इक्यावन दशमलव बारह, खुद आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं 2022 में क्या कट ऑफ रहेगी। तो अगर हम जनरल की बात करें 2022 में, तो जनरल की जो कट ऑफ है आपको सड़सठ कट ऑफ देखने को मिल सकती है, सड़सठ। वहीं अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की भी सड़सठ कट ऑफ देखने को आपको मिल सकती है, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि जनरल और ओबीसी की जो कट ऑफ है आपको इस बार सेम देखने को मिल सकती है। एससी की बात करें तो एससी की भी कट ऑफ आपको पैंसठ देखने को मिल सकती है। एसटी की अगर हम बात करें तो एसटी की जो कट ऑफ है आपको उनचास देखने को मिल सकती है और वुमेन यानी महिलाओं की जो कट ऑफ है छाछठ देखने को मिल सकती है। हैंडीकैप वाले जो बच्चे हैं इनकी जो कट ऑफ है छप्पन देखने को आप लोगों को मिल सकती है। तो अगर आप तुलना करें 2021 की, तो 2021 की तुलना में इस बार फॉर्म भी ज़्यादा भरा गया है और इस बार कट ऑफ भी ज़्यादा रह सकता है। मैंने फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों पेपरों को देखा और मैंने एनालिसिस किया, उसमें मैंने क्वेश्चन के लेवल देखे तो फर्स्ट शिफ्ट के फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए थे उसमें जीके वाला जो पोर्शन था बच्चों का, जीके वाले जो क्वेश्चन थे, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मैंने देखे हैं, चाहे रीजनिंग के हों चाहे मैथ के हों। फर्स्ट शिफ्ट वाला पेपर आपका कुछ मतलब ये बोल सकते हैं कि आपकी मॉडरेट लेवल का पेपर था, ज़्यादा हार्ड नहीं था। और सेकंड शिफ्ट वाला जो पेपर आपका आया है उसमें उस पे, जो सेकंड शिफ्ट वाला पेपर आपका हुआ है उसमें क्वेश्चन कुछ हार्ड थे आपके, कुछ ही क्वेश्चन आपको सरल देखने को मिलेंगे ईजी, और बाकी क्वेश्चन हार्ड थे। तो फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट की अगर आप तुलना करें तो फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट की तुलना में फर्स्ट शिफ्ट का जो आपका पेपर हुआ है उसमें क्वेश्चन जो थे आपके काफ़ी ईजी क्वेश्चन थे, ये आप बोल सकते हैं। तो अगर हम बात करें कि सेफ स्कोर, देखिए टोटल मार्क्स 100 नंबर का आपका पेपर हुआ है, टाइम दिया गया है 2 घंटे का, यानी कि 100 क्वेश्चन थे 100 नंबर के। पिछले साल जो आपकी इंस्पेक्टर की वैकेंसी आई थी तो उसमें जिन बच्चों के 86 नंबर थे पैट में, वो इस फॉर्म को फिल कर सकते थे। तो टारगेट आपको इस बार मान के चलना है कि 85 से 86 नंबर इस बार आपको लाने हैं, ताकि जो बड़े लेवल जो, जो बड़े लेवल वाले जो फॉर्म निकलते हैं उनको आप फिल कर सकें। कहने का मतलब मेरा समझ गए होंगे। तो अगर आपके 85 से 86 अगर नंबर बन जाते हैं तो आप जो बड़े लेवल के जो फॉर्म निकलते हैं आप उन फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ठीक है। तो टारगेट मान के आप लोग यही चलना। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग ये बताएगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही निकल रहे हैं। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।